नमस्कार, मैं चंदन उपाध्याय आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने यूट्यूब साइकिल Psychology Wale Guru Ji में। तो आज की क्लास में जिस महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है D.S.M 5। इसके D.S.M 5 में क्या-क्या चेंजेज आई हैं D S M 4 के अपेक्षाकृत, इसके बारे में हम पढ़ेंगे और D.S.M 5 के संस्करण क्या है इसके बारे में भी हम देखेंगे। तो ये क्लास आपका M.A. 2nd year तृतीय सेमेस्टर मनोविज्ञान पेपर 2, ठीक है, जिसका नाम है mental disorder of associated criteria first, उसके अंतर्गत यूनिट सेकेंड का ये टॉपिक है, ठीक है। तो देखिए D.S.M 5 ये हम पढ़ रहे हैं, वर्तमान मनोचिकित्सीय वर्गीकरण में D.S.M 5 पढ़ना है और, और I C D 11 हम लोगों को पढ़ना है। तो पहले आज हम D.S.M 5 पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं D.S.M 5 में D S M 4 की तुलना आ, क्या परिवर्तन आया है, इसमें क्या नई नई चीज़ें ऐड की गई। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं क्लास को। देखिए D.S.M 5 जिसका फुल फॉर्म होता है, D S M का फुल फॉर्म होता है diagnostic and statistical manual of mental disorder. ये Fifth Edition एक व्यापक वर्गीकरण प्रणाली और चिकित्सा उपकरण है जो अमेरिकन साइकेट्रिक एसोसिएशन APA द्वारा प्रकाशित किया गया है। 2013 में जारी किया गया D.S.M 5 मानसिक विकारों की पहचान, मूल्यांकन और निदान के लिए मानसिक स्वास्थ्य पेशेवरों और द्वारा व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। चलिए आप समझिए कि देखिए D S M क्या है, ठीक है। तो D S M जो बेसिकली है वो एक तरह से क्या है, बुक है, जिसमें क्या है जो जितने भी प्रकार के मानसिक रोग होते हैं उन सभी मानसिक रोगों के बारे में विस्तृत जानकारी दी होती है कि उनके लक्षण क्या होते हैं, उनको उपचार कैसे होगा, वो सभी डिटेल उसमें क्या है दिया रहता है। और ये क्या है, समय समय पे इसका अपडेटेड वर्जन भी आता है, क्योंकि मान लीजिए कुछ नए मानसिक रोग रोगों की उत्पत्ति हुई तो उसको भी क्या है ऐड किया जाता है। तो D S M का ये पांचवा संस्करण जो है आ चुका है, जो 2013 में क्या है प्रकाशित किया गया। और यह जो संस्करण है अमेरिकन साइकेट्रिक एसोसिएशन यानी कि APA द्वारा प्रकाशित किया जाता है, अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ द्वारा यह प्रकाशित किया जाता है। और ये क्या करता है, मानसिक विकारों की पहचान, जो मानसिक रोग होते हैं उनकी पहचान करना, उनका इवैल्यूएशन करना, उनको निदान के लिए मानसिक स्वास्थ्य पेशेवरों द्वारा व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग कौन करता है, इसका उपयोग क्या है, मनोचिकित्सक होते हैं, नैदानिक मनोवैज्ञानिक होते हैं, रिसर्चर होते हैं, वो क्या है इनका प्रयोग बहुत ज़्यादा करते हैं और उनको क्या है बहुत हेल्प मिलती है इस तरह के जो बुक होते हैं, जैसे D S M है, ठीक है, इस इस तरह के जो वर्गीकरण तंत्र हैं उससे बहुत उनको हेल्प मिलती है, ठीक है। तो तीन बातें यहाँ आपको क्लियर हो हो जानी चाहिए D S M के बारे में। सबसे पहले बात कि D S M जो है वो क्या है, एक वर्गीकरण तंत्र है। किसका वर्गीकरण तंत्र है? मानसिक रोगों का, ठीक है। और D.S.M का फुल फॉर्म क्या होता है याद रख लीजिएगा, diagnostic and statistical manual of mental disorder. और ये D.S.M क्या है, ए, किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? American psychiatric association. और D.S.M का Fifth Edition यानी कि D.S.M 5 कब आया? तो 2013 में आया। और D.S.M क्या करता है? तो D.S.M करता है मानसिक विकारों की पहचान करने में, मूल्यांकन करने में और उनका निदान करने के लिए जो मनोचिकित्सक होते हैं, नैदानिक मनोवैज्ञानिक होते हैं, उनका बहुत हेल्प करता है। अब कुछ मेन मेन पॉइंट हम देख लेते हैं D.S.M 5 के। तो सबसे पहला D.S.M 5 का उद्देश्य क्या है? तो देखिए D.S.M 5 मानसिक स्वास्थ्य में के विभिन्न विकारों की वर्गीकरण और निदान के लिए एक मानक मार्गदर्शन के रूप में कार्य, यानी कि ये एक तरह से गाइड के रूप में कार्य करता है। किसके लिए? मनोचिकित्सकों के लिए, नैदानिक मनोवैज्ञानिकों के लिए और रिसर्चकों के लिए। और इसमें क्या क्या है? मानसिक स्वास्थ्य के विभिन्न विकारों का, यानी कि मा, मानसिक मन से संबंधित जो विकार होते हैं, जो दिमाग से संबंधित विकार होते हैं, उनका वर्गीकरण और उनका निदान करने के लिए एक क्या है, मानक के रूप में या गाइडेंस के रूप में ये कार्य करता है D.S.M 5, जिससे पेशेवरों को प्रभावी रूप से सम्मानित करने और मानसिक स्वास्थ्य स्थितियों को समझने और उपचार करने में सहायता मिलती है। इससे क्या होता है, जो प्रोफेशनल होते हैं, जैसे अभी हमने बात किया, जो मनोचिकित्सक होते हैं, नैदानिक मनोवैज्ञानिक होते हैं, उनको क्या होता है, प्रभावी रूप से, मतलब क्या है, इफेक्टिव रूप से क्या है, जो मानसिक रोगी होते हैं उनसे संवाद स्थापित करने में और उनकी जो स्थिति है उसको समझने के लिए और उसका उपचार कैसे किया जाए किया जाए, इस सब में क्या है, सहायता मिलती है। देखिए कोई भी मानसिक रोगी होता है, जब वो मनोचिकित्सक के पास जाता है तो पहले इंटरेक्शन दोनों के बीच होता है। वो समझता है कि कह रहे इसके अंदर ऐसे कौन से लक्षण हैं जो अमुक मानसिक रोग को दर्शाएगा। तो ये कैसे पता चलेगा? तो D.S.M जो एक बुक है उसमें क्या है, सब दिया रहता है कि अगर व्यक्ति क्या है, फोबिया हुआ है तो उसको ये लक्षण होगा, उसका उपचार ऐसे होगा। तो ये बहुत आसानी होती है पेशेवरों को समझने में। आगे बात करते हैं D.S.M 4, फोर से परिवर्तन। D.S.M 4 से D.S.M 5 में क्या परिवर्तन हुआ है? तो मल्टी एक्सियल सिस्टम को हटाकर आयाम आ आयामात्मक मूल्यांकन को शामिल करके महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया। यानी कि जो D.S.M फोर्थ में मल्टी एक्सियल सिस्टम का यूज किया जाता था, उसको हटाकर आया आयामात्मक मूल्यांकन यानी कि डायमेंशनल इवेल्युएशन को शामिल करके महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या है, किया गया। और आगे देखते हैं, तीसरा, ये तीसरा हमने हेडिंग लिया है श्रेणीबद्ध और आयात्मक दृष्टिकोण। देखिए इसमें क्या होता है, देखिए इसमें क्या है, विभिन्न श्रेणीबद्ध निदान यानी कि विशिष्ट विकार और आयात्मक मूल्यांकनों की सहायता से मानसिक रोगों को समझाने समझने में आ, आसानी होती है, जिससे क्या होता है एक मनोचिकित्सक या पेशेवर क्या है कोई भी मानसिक रोग को सूक्ष्म तरीके से आ, समझ सकता है। श्रेणीबद्ध किया गया है इसमें, मतलब एकदम अच्छे से कैटेगराइज किया गया है। और क्या है जो डायमेंशन के डायमेंशन यानी कि आयाम आयामात्मक मूल्यांकन भी किया गया है, जिससे एकदम सूक्ष्म से सूक्ष्म रूप में क्या है आप मनोचिकित्सक समझ जाए कि वो उसके जो पेशेंट उसके अंदर किस प्रकार का मानसिक रोग है। चौथा हमने लिया न्यूरो डेवलपमेंटल विकार। तो इसमें क्या है देखिए D.S.M 5 में दो नए विकार जुड़े गए हैं जो न्यूरो न्यूरो डेवलपमेंटल विकार से संबंधित है, जिसमें पहला है आर्टिज्म स्पेक्ट्रम विकार और दूसरा है ध्यान विकार जैसी जो स्थितियां शामिल की जाइए। पांचवा द्रव्य उपयोग विकार, इसमें क्या है सभी द्रव्य उपयोग जो विकार होते हैं उनको एक ही श्रेणी में शामिल करके और उनको नाम दिया गया है सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर या द्रव्य उपयोग विकार कहा गया है। अब यह है क्रॉस कटिंग लक्षण। क्रॉस कटिंग लक्षणों को क्या है एक ही खंड में, क्रॉस कटिंग लक्षण को एक ही खंड में शामिल किया गया है। क्रॉस कटिंग लक्षण क्या होते हैं, कई ऐसे लक्षण होते हैं हर एक मानसिक रोग में कि वो क्या है कुछ जो लक्षण होते हैं वो दूसरे मानसिक रोग के लक्षण से सिमिलर होते हैं, तो उसको क्रॉस कटिंग लक्षण कहते हैं, तो उसको एक ही श्रेणी में शामिल कर दिया गया है। ठीक है, अब है ये एक नया जो D.S.M 5 में जोड़ा गया है संप्रत्यय इंटरनेट गेमिंग विकार। ठीक है, इसमें D.S.M 5 में क्या सेक्शन थर्ड बनाया गया है, इसमें इंटरनेट और सोशल मीडिया से जुड़ी जो लत है, गेमिंग का जो लत बढ़ता जा रहा है, उससे संबंधित क्या है रोग भी विकार भी जोड़ा गया है। आहार और खान पान विकार में जानते हैं आपकी दो पहले से था, एक एनोरेक्सिया नर्वोसा, एक बुलिमिया नर्वोसा। इसमें एक और जोड़ दिया गया है जिसको avoidant restrictive food intake disorder कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में F A F R I D कहते हैं। व्यक्तित्व विकार क्या है, व्यक्तित्व विकार में क्या है जितने भी विकार है इससे संबंधित इसको सबको क्या है एक डायमेंशन में लाकर इसको और भी क्या है श्रेणीबद्ध करने का काम किया गया है D.S.M 5 में। अगला है सांस्कृतिक सूचना साक्षात्कार, मतलब मानसिक रोगियों के सांस्कृतिक पृष्ठभूमि जानने के लिए एक नए तरह के टूल्स को जोड़ा गया जिसको हम सांस्कृतिक सूचना साक्षात्कार कहते हैं और शॉर्टकट में इसको हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन साक्षात्कार interview cultural C information I interview C I I. ठीक है, तो ये क्या है सांस्कृतिक सूचना साक्षात्कार जोड़ा गया है, क्यों, ये देखने के लिए कि जो व्यक्ति मानसिक रूप से पीड़ित है उसमें उसकी जो सांस्कृतिक पृष्ठभूमि है वो तो कहीं रोल नहीं करता है, तो इसी बात का सांस्कृतिक पृष्ठभूमि का जांच करने के लिए जोड़ा गया है सांस्कृतिक सूचना साक्षात्कार। अगला है शोक से बाहरी निकलने का अड्डा हटाना, यानी कि D.S.M 5 ने मुख्य अवसाद के लिए शोध बहिष्करण को हटा दिया है, यानी कि जो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर है उसमें शोक जो कारक कारक था कि शोक भी कारक कारक हो सकता है मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर का, तो इसको हटा दिया गया है शोक नाम नामक शब्द के, जिससे क्या है जो मनोचिकित्सक या नैदानिक मनोवैज्ञानिक है वो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर का अध्ययन एक अलग परिप्रेक्ष्य में करते हैं। तो हमने आपको बताया कि D S M four D S M five से कैसे भिन्न है और D S M five में कौन से चेंजेस इस संस्करण में किया गया है, ठीक है, उसको हमने कुछ पॉइंट के माध्यम से समझा। और ये जो है इतना ही आपको क्या है अपने जो क्वेश्चन में आएगा उसको इतना ही लिखना है संप्रत्य, और ये काफ़ी रहेगा। तो चलिए आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।